और नमस्कार आप देखना शुरू कर दिए शौरे भारत दूजर मैं हूँ आपके साथ अमीद खत्री मांसुम सत्र का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन भी हंगामे के साथ सत्र की शुरुवात हुई जी हाँ सत्र शुरुवात होते ही राजत के तमाम सदस बेल पे आज आ और उन्होंने साफ आरक्षन का मुद्दा उठाया जिस तरह से आरक्षन 65% आरक्षन बिहार को मिला है तो उनकी एक मांग थी कि इस आरक्षन को नौमी अंधिसूची में जारी कर दिया जाए नाम डाल दिया जाए पर लेकिन इसी को लेकर पूरे सदन में हंगामक किया गय आए सुनते हैं भाई बिरंदर राजत के बाई बिरंदर जी क्या कह रहे हैं दायरा बढ़ा और बीजेपी लोगों ने कोट में जाकर उसको रुखवाने करताब किया हमारी मांग ठी कि आरक्षन के डायरा आप महागटबंदन की सरकार में हुआ था उसको नौवी में सामिल करके तब कोई कुछ नहीं कर पायेगा हमारी मांग र法 simplesmente पलती हो गये हैं आज बोलते कुछे कल वोलते कुछे पर सोच पूछे पता नहीं इनको भी थोड़ा सा यहां होता है लग जाता है ना बीजेपी वाला लग जया है इनको आई यह भी पल्टी मार दे रहें और इन्हों ने इनके नितृत में ही हुआ था तेलेसी जादो और इनके नितृत में ही आरेच्छन का दैरा बरा था जाती यह करना जो हुआ था उसकी आधार पर और उसी को नवी नसुख़ी में सामिल करने के लिए हम लोग ने मांग किया है कोई गलत तो यह तहीं बहाए बिरंदर जी जो बता रहे हैं कि कि स तरह से बिहार सरकार अरक्षन के मुद्दे पर पीछे हटते नजर आ रही है और उन्हेंने साफ कहा कि जब जिर्दियू राजत के साथ हुआ करती थे आ तो आरक्षन की बात किया करती थे और जब आरक्षन आज दे दिया गया है तो इसे नौमी अदिसूची में डालने में क्या हर्जी क्या है बने ले शौरे भारत ने उच के साथ पत्ना सिटी और सेंड ब्रांच इज मनुरंजयन पंचाद बावन चैनिटाल पचिंदर वाजा पत्ना सिटी और आवर कंट्रेक्ट नंबर इस 790-34-3303-2 पत्ना सिटी चौक पत्ना